बागवान भाइयों नमस्कार। इस वीडियो में हम सेब के सबसे महत्वपूर्ण स्टेज यानी कि pink bud stage के बारे में डिस्कस करेंगे और जानेंगे कि इस स्टेज पर हमें कौन-कौन से छिड़काव अपने ऑर्चर्ड में करने चाहिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। बागवान भाइयों, सबसे पहले तो हमें ये मालूम होना चाहिए कि असली pink bud stage कौन सा होता है। तो भाइयों, जब आपके पेड़ों में नीचे के ब्रांचेस में पाँच से दस प्रतिशत फूल खिल चुके होते हैं तो उस स्टेज को pink bud stage कहते हैं। इस स्टेज में हमें मैक्रोन्यूट्रिएंट्स में Nitrogen और माइक्रोन्यूट्रिएंट्स में zinc और बोरोन का छिड़काव करना होता है। इसके अलावा हम fungicide का भी प्रयोग करते हैं। तो चलिए एक एक कर जानते हैं कि किस छिड़काव को हमें क्यों करना चाहिए। सबसे पहले बात करते हैं मैक्रोन्यूट्रिएंट्स में Nitrogen की। Pink bud stage पर Nitrogen की पेड़ों को बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। Pink bud और फ्लावरिंग में पेड़ों को बहुत एनर्जी की ज़रूरत होती है, जिसे कि Nitrogen पूरा करता है। Nitrogen के लिए सबसे सस्ता विकल्प urea है। हमें urea का छिड़काव एक से डेढ़ किलो प्रति 200 लीटर पानी में मिलाकर करना चाहिए। Urea के अलावा कई बागवान बारह इकसठ का भी प्रयोग करते हैं और कई उन्नीस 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 भी यूज़ करते हैं, परंतु अगर आप urea यूज़ करते हैं तो वो सबसे बेहतर और सस्ता विकल्प है। अगर बात करें माइक्रो न्यूट्रिएंट्स की, तो zinc और बोरोन की पेड़ों को इस स्टेज पर बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। zinc को चिलेटेड zinc के रूप में प्रयोग में लाया जाता है। चिलेटेड zinc पेड़ों में ऑक्सिन फॉर्मेशन में मदद करता है। ऑक्सिन पेड़ों के टिप यानी कि सिरों को ग्रो करने में मदद करता है। zinc पेड़ों के पत्तों को भी फ्रेश रखता है और हेल्दी रखता है। zinc को हमें 100 ग्राम प्रति 200 लीटर पानी में डालकर प्रयोग में लाना चाहिए। अब बात करते हैं बोरोन की। तो बोरोन ज़्यादातर मार्केट में दो प्रकार में उपलब्ध होती हैं। एक होता है सोल्यूबोर, दूसरा बोरिक एसिड। सोल्यूबोर पानी में आसानी से घुल जाता है और बोरिक एसिड पानी में आसानी से नहीं घुलता है। बोरोन फ्लावरिंग के समय मौसम के फ्लक्चुएशन के असर को कम करता है और पाला के प्रभाव से फूलों को बचाता है। साथ ही फूलों में बीज बनाने में मदद करता है। इसके अलावा बोरोन पोलन ट्यूब को भी लंबा करता है, जिससे फर्टिलाइजेशन प्रक्रिया होने में आसानी होती है।
Boron को 250 ग्राम प्रति 200 लीटर पानी में डालकर प्रयोग में लाना चाहिए। इसके अलावा हमें सिस्टमेटिक fungicide का भी प्रयोग करना पड़ता है। सिस्टमेटिक fungicide में बेविस्टीन या स्कोर, जिसे कि डाइफेनाकेलोजोल कहते हैं, या रोको यानी कि थायोफिनेट मिथाइल में से कोई एक का प्रयोग कर सकते हैं। ये fungicide पाउडरी मिल्ड्यू या कोर रॉट जैसी बीमारियों से पेड़ों को बचाते हैं। बेविस्टीन को 100 ग्राम प्रति 200 लीटर पानी में मिलाकर प्रयोग करना चाहिए। स्कोर को 30 मिलीलीटर प्रति 200 लीटर पानी में व रोको को 200 ग्राम प्रति 200 लीटर पानी में मिलाकर प्रयोग करना चाहिए। तो बागवान भाइयों, इस वीडियो में हमने जाना कि pink bud stage पर हमें urea, boron, zinc और fungicide तीनों को एक साथ मिलाकर छिड़काव करना चाहिए। उम्मीद है आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। आप सभी से निवेदन है कि इस जानकारी को अपने दूसरे बागवान भाइयों तक शेयर कर ज़रूर पहुंचाएं। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और जानकारी के साथ। तब तक धन्यवाद।